गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं Deonandan thakur UMS Topa आज वर्ग सप्तम के विज्ञान के दसवें पाठ के बारे में चर्चा करेंगे। पिछले दिनों में हम लोग इसी पाठ के में कुछ चर्चा किए थे, वृक्षारोपण के साथ साथ वनों से हमें क्या लाभ है। आप लोगों को हमने कहा था कि वनों में पाए जाने वाले जीव जंतुओं का नाम लिखें, वनों में पाए जाने वाले पेड़ पौधों का नाम लिखें। तो आप लोग लिख लिए होंगे, हाँ जरूर लिख लिए होंगे। तो सबसे पहले हम लोग आते हैं कि वन में पाए जाने वाले जीव जंतु। वन में अनेक प्रकार के जीव जंतु पाए जाते हैं, जैसे शेर, चीता, हिरन, बंदर, भालू, बहुत प्रकार के और अलग-अलग वनों में अलग-अलग प्रकार के जीव भी पाए जाते हैं। दूसरा चीज था कि वनों में पाए जाने वाले पेड़ पौधे। <clears throat> हमने कहा था कि पेड़ पौधे तो बहुत तरह के पेड़ पौधे पाए जाते हैं, महुआ, सागवान, सखुआ, है ना, सखुआ, और भी बहुत तरह के पेड़ पाए जाते हैं, जैसे अंजीर, साल, टीक, से, सेमल, शीशम, नीम, पलास, अंजीर, आंवला, बांस, कचनार, इस तरह से पेड़ पौधे पाए जाते हैं। विश्व के अलग-अलग जंगलों में अलग-अलग प्रकार के पौधे भी पाए जाते हैं और जीव जंतु भी पाए जाते हैं। तो वनों में हम लोग ये जान गए कि वनों में अनेक प्रकार के जीव जंतु और वनों में अनेक प्रकार के पेड़ पौधे भी पाए जाते हैं। हमने कहा था वनों में मिलने वाली पेड़ पौधों के उत्पाद। उत्पाद का मतलब हुआ कि वन में जो पेड़ पौधे पाए जाते हैं उन पेड़ पौधों से हमें क्या-क्या प्राप्त होता है। जैसे आप लोग जानते हैं गोंद, तेल, है ना, मसाले, औषधि, जड़ी बूटी, मधु, लाह, है ना, ये सभी जो है जंगल में पाए जाते हैं। इसे विभिन्न प्रकार के चीज़ों में हम लोग प्रयोग करते हैं। जितने प्रकार के मसाले देखते हैं, गोंद देखते हैं, तेल देखते हैं, अ-, अनेक प्रकार के औषधीय जड़ी बूटी पाई जाती है। विभिन्न प्रकार के लकड़ियों, अ, का हम लोग प्रयोग करते हैं विभिन्न चीज़ों में।
तो इस तरह से देखते हैं कि वन जो है हमें बहुत सी चीज़ों को देती है। हम तुम लोग जानते हो झारखंड के राज, राज्य राजधानी रांची में है ना, भारतीय प्राकृतिक रौल एवं गोंद संस्थान नामकुम में है। ये शोध करता है, लाह पर क्या करता है, ये शोध करता है, इसे विभिन्न प्रकार की चीज़ों को बनाता है। तो बच्चों, वन हमारे लिए कितनी जरूरी है ये बात जान गए। अब हम लोग देखें कि हमारा जो झारखंड राज्य है वो झारखंड राज्य में जो क्षेत्रफल है, कुल क्षेत्रफल का तेईस हजार छः सौ पाँच वर्ग किलोमीटर में जंगल है। कितना है? तेईस हजार छः सौ पाँच वर्ग किलोमीटर में जंगल है। जंगल यानी वन जो होते हैं तीन प्रकार के होते हैं। जंगल कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है आरक्षित, दूसरा होता है संरक्षित और तीसरा होता है अवर्गीकृत। आरक्षित रिजर्व, रिजर्व जिसको हम लोग बोलते हैं। तो हमारा जो है झारखंड राज्य में जो है सबसे बड़ा संरक्षित वन क्षेत्र है पोड़ाहाट और कोल्हान। हमारा झारखंड में जो संरक्षित वन है उसमें है सबसे बड़ा क्षेत्र है पोड़ाहाट और कोल्हान। तो इस प्रकार से हम लोग ये देखें कि वन में पाए जाने वाले जीव जंतु, वन में पाए जाने वाले पेड़ पौधे, वन में पाए जाने वाले उत्पाद और वनों का जो प्रकार कितने प्रकार के होते हैं, आरक्षित होते हैं, संरक्षित होते हैं और अवर्गीकृत होते हैं। ठीक है, तो आज हम लोग चर्चा यहीं पर करते हैं। फिर अगला दिन जो है हम लोग खाद्य श्रृंखला के बारे में चर्चा करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।